हेलो गाइज मेरा नाम है रोहिद और मैं हूँ आयुश डब लबली हो या फिर आल इलीड रेस्लिंग ब्रेकिंग न्यूज ऑनेस्ट ओपिनियन्स या हो कोई वैक्स्टिज सीक्रेट रेस्लिंग से जुड़ा सबी मजाला क्योंकि आप सुन रहे हैं असली अखाड़ा तो गैस वेलकम एक बार फिर से आपका असली अखाड़ा की एक और नए एपिसोड में और आज का जो एपिसोड है वो थोड़ा से यूनिक और इंटरेस्टिंग होने वाला है हो सकता है थोड़ी यहाँ पर कॉंट्रवर्शल भाते हो जाएं क्योंकि एपिसोड के अंदर टॉपिक है हमारा कुछ ऐसा है इस वीडियो के अंदर हम लोग रैंक करने वाले हैं अब तक का बैस्ट यूनिवर्सल चैंपिन कौन सरा है तक क्योंकि इसके अंदर हम दोनों की आपिनन हो तो आप कोई चल जाए तो आई उस सबसे पहले मैं तेरे से स्टार्ट करना चाहूँगा मैं पहले चाहता हूँ कि ज़रा पहले मेरे को जानने को मिले कि अगर हम 8 स्पॉर्ट की बात करें तो तेरे इसाप से जो पूरी रैंकिंग है क्योंकि हमें 8 युनिवर्सल चैंपिन देखने को मिले लेकिन नमबर एट पर लोगों को इससे सर्प्राइज होना चाहिए लेकिन तब भी होंगे और मैंने यहां पर रखा है रोवित दा फींड ब्रेवायत को अब आई डोट नो कि क्या शॉक है या फिर क्या है लेकिन इसका रीजन में पहले देदूस्त से पहले भाई रोवित यहां पर में को जो है आगया कि वो ऐसा कैसे कर दिया लेकिन भाई आई थिंक कि फींड एक ऐसा बंद है जो पहली बार दो बार जीता है यूनिवर्सल चैंपेंशिप और मैंने कभी किसी चैंपियन की रिसेंटली जो बुकिंग है एक टॉप लेवल स्टार की इतनी बेकार होती हुए भाई नहीं देखी है अब भले वो फींड का कैरेक्टर की वज़ा से डेब्यू डूबली ने जान बूचके करा है क्या करा है वो नहीं मुझे पता भाई लेकिन रोई जो बुकिंग है ना फींड की बाई समझी नहीं आ रहा था कि डेब्यू डूबली आखिर के साथ करना के चाती है चैंपियन वाला कभी उसको फील ही नहीं दिया गया कभी धंकी उसको रेन नहीं दी गई और अपोनेंट्स की हम बात करें तो जबकि कोशिश क बड़े मैच करने की लेकिन वो सकसेस्फूल लेकिन मैं जानना चाता हूं कि क्या हमारे उपेनने मैच हूँ बिलकुल देखो हमारे उपेनन तो मैच नहीं हूए है लेकिन काफियत तक मैच भी भी अगर आप गय कि 8 वे नंबर पर मैंने भी ध़ींड को रखा है तो ऐसा न जब आप तुम as a challenger सामने उतार दोगे तो भाई कैसे scene बनेगा डैनल बैन as a challenger सही रहते हूं उनके लिए काफी कोशिच भी की कि भाई लगे believable लगे लेकिन भाई मामला बैठा नहीं वैसे तो मैं इस बात से हो चुके हैं बिल्कुल ब्रिवाट की तरह bronze sroman की bronze sroman का title reign मैं उम्मीदे लगाते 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 डबल अबली से थक गया और मेरी उम्मीदे तूट भी गई जाके क्योंकि मुझे समझ आए कि भाई नहीं होने वाला नहीं होने वाला नहीं होने वाला bronze sroman के साथ कुछ अच्छा और title reign खतम भी ऐसे हुआ पूरे title इस landy title reign के अंदर मैं कौँगा landy title reign है नहीं जब की लेकिन बोलना पड़ रहा है क्योंकि यहांपन मेरी ख्याल से देखने मजनिया था और इसलिए मेरी लिस्ट में आर्ट में नमर पर bronze sroman का नाम है और और कमाल की बात पता है क्या है रोई थे हांपर की expectation शायद और बहुत लोगों की थी लेकिन उनमें से एक मैं नहीं था और I don't think कि इस से रोई डिसेगरी करेगा क्योंकि जब हम पहले उस ताइम पर भी बात करते थे तो रोईत को महीं बोलता था ब्रॉन स्ट्रोमें जो है एक बंदा ऐसा है जो हां उसको अगर डेवुडवी चाहे तो भाई क्या नहीं कर सकते हो सकता है कि कुछ हो जाए लेकिन वो जो लिमिटेशन थी ना ब्रॉन स्ट्रोमें की वो मुझे हमेशा दिखते थी कि नहीं भाई इसके साथ या तो डेवुडवी कुछ करने नहीं वाली क्योंकि ऐसा चैंपियन मेरे को ऐ इन डिस के साथ था जो रो हित का ब्रॉन स्ट्रोमें के साथ था लेकिन रोहित मेरे के लिस्ट में नंबर 7 पर ब्रॉन स्टोमें है क्योंकि I don't think कि लोगों की expectations मैच हुई और साथ के साथ ब्रॉनस्टिरोमें के भी expectation मैच नहीं हुई क्योंकि जब यूनिवरसल चैंपियं जिब जीतने का तरीका देखा हमने जिस तरीके से वो हुआ भाई तो लोग खुश हो गए कि फाइलली ब्राउन स्टोमेन को एक मॉंस्टर बना दिया है यह तो बड़िया चैंपियन बनेगा और जो है भाई हमने देखा आपने में से बोला था कि ब्राउन स्टोमेन की लिमिटेशन्स है एज चैंपियन वो सही काम नहीं कर सकते मेरे को कही नहीं लगता था कि नहीं आर ऐसा नहीं हो सकता बट एक्चुल में वो वाली बात सही निकली जिस तरीके का हमने उनका रेन देखा और हाँ गोलबक को हराने के बाद हम खुश हुए कि भाईया चलो गोलबक को हरा है ब्राउन स्टोमेन अब निकलेगा बंदा लेकिन वो चीज सही साबित नहीं तो कहीं हाँ तक हम कह सकने की आठ में नमबर पर हम दोनों ने उस बंदे को रखा है कि जिससे हमारी एक्सपेक्टेशन थी उसने काम नहीं करके दिया तो सेवन पर तेरा ब्राउन स्टोमेन का होना बनता ही है लेकिन सेवन पर मेरी मेरी लिस्ट में कोई और ही बनता है और यह नाम है फिन बैलर का और यहाँ पर ज्यादा मैं कुछ बोल हूँगा नहीं क्योंकि फिन बैलर के साथ बोलने के कुछ है नहीं भाई एक दिन का टाइटल रेंट तो उनका पूरा है नहीं क्योंकि समर स्लैम के अंदर चैंपनशिप तो उन्होंने जीती लेकिन उसके बाद पता ही है शोल्डर इंजिरी की वजए से उनको जो है वो टैटल रिलिंकुश करना पड़ गया तो यहाँ पर ज्यादा कुछ बैलर के बारे में बोल नहीं सकते है और मेरी रैंकिंग में तो वो 7 नमर पर रहेंगे और मेरे ख्याल से शायद तेरी लिस्ट के अंदर भी जादा रैंकिंग में दूर है नहीं कहीं फिन बैलर मजे की बात यह कि मैं सोच रहाँ कि रोहित ने फींड को आखिर कितनी सिंपती दिये लेकिन फिन बैलर को मैं भी सिंपती दे रहा था कि यार इस बंदे की भले ही क्या गलती है यह इंज़ड क्यूँ हुआ अगर नहीं हुआ था तो रोहित क्या पता युनिवरसल चैंपेशिप कभी करस्ट ही ना होती क्या पता युनिवरसल चैंपेशिप best चैंपेशिप बन जाती लेकिन 22 घंटे की रहन के साथ इससे आरह सिंपती मैं बैलर को नहीं दे सकता and he is number six in my list और जैसा कि रोईत ने कावई इसके बारे में क्या ही comment कर सकते हैं क्योंकि जीता title और आके relinquish कर दिया उसके बाद लेकिन रोईत इतना मैं जरूर बोलूँगा कि WWE के पास ना मौके थे उन्होंने NXT में भेज़ दिया बैलर को वापिस लाके पता नहीं क्या करा लेकिन definitely कई ना कई मौके थे title फिर से जितवाने के बैलर के मौके title जितवाने के थे लेकिन मुझे लगा कि WWE ने शाद ऐसा सोच के रखा था कि भाई इस बंदे ने अगर पहले point पे click किया तो किया और उसके बाद अगर ये चीज नहीं हुई तो फिर ये दुबार से कभी लॉट के आनी नहीं है भली हमने रॉपर देखे कि ऐसे Roman Reigns ने उनको matches दिये थे Universal Championship के लेकिन हमको पता था कि ये matches उतने बड़े level के नहीं है कि जहाँ पर Finn Balor Universal Championship को दुबार से claim कर लें तो वो मौके बनने जैसे moment आये नहीं है ऐसा लग रहा है अब वो शायद आने वाले हैं बट खेर वो बात की बात है लेकिन हाँ वो Finn Balor का शायद मौका अगर उस time पर बन जाता तो Vince McMahon का Vince McMahon का जो भरोसा था ना ऐसा लग रहा है कि Finn Balor ने पहले ही बारी में गवा दिया उसके बाद Vince ने ट्रस्ट नी दिखाया तो ये तो था Finn Balor का 6 नमर पर लेकिन मैं आपने 6 नमर की बात करने तो यहाँ पर मैंने लिस्ट किया है किसी और सुपरस्टार को नहीं बलकि 2 टाइम युनिवर्सल चैंपेण क्योंकि Goldbug के Rain देखो सबसे पहले तो छोटे थे यहाँ पर मेरी जादा कोई expectation थी नहीं और at least Goldbug जो एक काम करते है वो है buzz create करना और उनके matches होते हैं बड़े उनके matches थोड़ी सी star power create कर लेते हैं WWE के लिए तो इस वज़े से भली उन्होंने जो भी दो सबसे बेकार पॉसिबल वे था जो की हो सकता था लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा buzz create करते हैं सिर्फ इसी वज़े से मैंने उनको उपर रखा है बाकी मेरा ऐसे कोई खास रीजन है नी बाकी तेरा तेरी रैंकिंग में गोलबग और और मेरी curiosity अभी भी चल रही है कि भाई रोहित ने अखिर कितना पसंद किया था The Fiend को कि मैंने उसको आठ पे रखा है अब मैं उमीद कर रहा हूँ गाइस कि रोहित ने उसको first पे नहीं रखा लेकिन जैसे sympathy रोहित ने दिया ना भाई मैंने भी थोड़ी बहुत sympathy गोल्डबक को भी यहां पे दिया है He's number 5 on my list और sympathy देने का reason सिरफ यह है कि बाकी जो उपर के थे मतलब 8, 7 और 6 पे वो उससे उपर मेरे साथ से आ नहीं सकते थे तो गोल्डबक के लिए lowest possible जो बचा था वो 5 था और इसके उपर जितने भी champions I think उनकी performance बेटर थी अब अगर हम देखें कि भाई बिना champion के गोल्डबक कैसा करता है तो वो थोड़ा सा better होता है जब as a challenger गोल्डबक आए I think वो एक better चीज रहती है ना कि गोल्डबक as a champion बिना championship के भी मेरे ख्याल से गोल्डबक अच्छा काम कर सकते हैं और fifth number पर यहाँ पर मैंने किसी और को नहीं दफीन को रखा और मुझे लगता है यहाँ पर एक proper explanation मेरे को अब देना पड़ेगा कि आखर पांसवे नमबर पर मैंने क्यों रखा है क्यों कि यहाँ पर भाई इस नमबर पर मतलब पांसवे तो नहीं यहाँ पर कौन सा नमबर उनको जिस तरीकी की booking मिल सकती थी वैसी नहीं वही लेकिन फिर भी अगर मैं इन से नीचे stars देखूं गोल्बग, Finn Balor और ब्राउन स्टार है और मैं Fiend को as champion, Bray Wyatt को as champion उनके कंदों पर championship देखकर खुश होता हूँ कि यह बंदा championship अपने कंदों पर hold करना deserve करता है एक person के तो और पर मैं खुश होता हूँ उसको championship उसके कंदों पर देखकर यह थोड़ा सा आपको stupid reason है लग सकता है मुझे ना मुझे मुझे इंटरॉप कर रहा हूँ उसके लिए sorry लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि रोहित जो भी Brave Ayat के बरे में सोच रहा है उसका exact opposite मेरे दिवाग में है क्योंकि जैसे रोहित ने बोला कि भाई कि ब्रॉंस्ट्रोमें से साथ उमीदे लगी थी यह था वो था वो exact उमीदे मैंने लगा रखी थी Brave Ayat से और जब एक character से बहुत जादा उमीदे होना कि यह कुछ करेगा और उसकी जिस तरीके से मैंने booking देखी उतना ही जादा मुझ जादा expectation हो और बिल्कुल उसका कचरा ही हो जाए तो भई बंदे को गुस्सा आते हैं I think उस गुस्से का नतीजा है मेरी लिस्ट में एंड बिल्कुल शायद तेरा को जादी hard opinion हो जाएगा मुझे नहीं पता कि The Fiend इतनी जादा nature मतलब obviously तेरी ranking अलग है मेरी ranking अलग है इसी जाए से हम दोनों के opinion भी अलग अलग है लेकि मेरे क्याल से मैं as a champion Bray Wyatt को देखता हूं कि वह champion बने इस वह से मतलब as a champion उनको देखकर मुझे खुशी होते है शायद मैने इसी वह से list में उनको उपर रखा है और क्योंकि list में उनसे नीचे superstars ऐसे हैं जो खुद भी कुछ न number है वह नीचे होता और इसी वजए से अगर मैं अपनी list को थोड़ा सा और उपर लेकर आऊँ तो यहाँ पर फोर्थ पर मेरे नाम आते हैं कोई और superstar नहीं बलकि Kevin Owens और अभी मैं list भी चेक कर रहा था कुछ fact चेक कर रहा था तो मुझे पाता चलता है कि वह youngest champion भी थे और ज जिस सरीके से Roman Reigns, Bronze Roman जैसे opponent मिले Chris Jericho के साथ उनकी chemistry मतला पूरा बस हाँ वो टाइटल जिस सरीके से वहार है उसको साइट गड़ दो उसके अलावा अगर मैं मजे लेने की बात करूं तो पहला कोई Rain अभी तक हम list के अंदर बात कर रहे हैं जिसको देखने में हमको थोड़ा और Owens का मैच WrestleMania में नहीं हुआ Universal Championship के लिए क्योंकि WWE चाती थी Gold Bug का मैच करना लेकिन उसके इलावार होई यह बात बिलकुल perfectly बताई कि कैसे जब Kevin Owens जिसको शायद Vince उतना टॉप स्टार नहीं मानते हैं उसने भाई गाड़ी बढ़िया से चलाई थी और साथ की साथ fun entertainment था Monday Night Raw पे ज़रिको के साथ storyline थी Kevin Owens की I think वो क्या एक point था Raw का last term actually है रफते Raw के लिए थोड़ा interest दिखाते थे कि हाँ इस अफते कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है comedy भी थी साथ के साथ entertainment भी था और Kevin Owens की जिस तरीके से जरिको ने help करी उसके बाद हमें shark cage match पता नहीं क्या क्य अलग लग चीजें देखने को मिली हुई हैं दोनों के बीच में एक दूसरे की chemistry जो है इनकी आपस में इतनी बढ़िया थी और I think Rohit उसकी वरे से हुआ तो Kevin Owens same लेकिन 3-2-1 पे अब हम जा रहे हैं और भाई number 3 में अपना पहले reveal करना चाहूँगा Rohit and he is Seth Rollins लेकिन opinion नहीं और यहाँ पर मुझे रसा कि हूँ लग रहा है कि हमारी गाड़ी अब same track पर ही चलीगी शायद number 3 पर देखो Seth Rollins के होने का मेरा reason यही रहेगा कि Seth Rollins के दो title reign दे कि शायद हमने अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक बार हमने देखा कि जब उन्होंने Wrestlemania 35 में Brock Lesnar से championship जीती थी देखो इसमें कोई भी अंतर नहीं है कि हमने जो परला title reign है definitely Seth Rollins का वो जादा enjoy किया था क्योंकि Brock Lesnar के पास championship बहुत time से थी और चाहा रहे थे कि भईया Brock Lesnar को कोई हरा दे Brock Lesnar को कोई हरा दे और वो कहाँ जब Seth Rollins ने करके दिखाया जब वो beast slayer बने उसके बाद fans ने उनको as baby face काफी enjoy किया लेकिन उसके बाद आयोश twitter के उपर क्या कश्रा किया Seth Rollins ने वो तो फिर सब जानते ही है और एक बार नहीं भाई दोनों बारी Brock Lesnar को हरा दोनों बार cash in करने के बाद भी summer slam में फिर से Brock Lesnar का number आया था and I think कि Seth Rollins ना जो मतलब मचा था गंद वो Seth Rollins उसके लिए खुदी credit लेते हैं I don't think कि मैं Seth Rollins के बारे में जादा उल्टा बोल सकता हूं क्योंकि he is one of my favorite superstars अभी भी अगर current roster से मैं top 5 की बात करूँगा तो Rollins का नाम उसमें definitely आएगा और rain की जहां तक बात है I think Roveet reason ना हमारा यही होगा कि इसके उपर जो दो नाम है वो इससे उपर ह होने चाहिए थे तो I think इसलिए Rollins third और वैसे जिन लोगों को समझनी आ रहा Seth Rollins ने क्या यहां पर गंद मचाई थी तो वो scene यह हो गया था कि Twitter की ओपर वो fans के against यह हो गया थे काफी backlash उनको मिला था वो कह रहते मेरा bank balance बढ़ गया है तो बहुत सारे जो indie wrestlers से उनकी बेज़ superstar नीचे से अब number two पर भाई आयूश superstar आपके कौन है मैं guess तो कर रहा हूं है आपर लेकिन अगर वो आप अपने मूझ से बताओगे तो ज्यादा सही रहेगा I don't think कि कोई guess है मुझे लग रहा है कि मेरी list leak हो चुकी है गहीं लेकिन this is Brock Lesnar तो Brock Lesnar के तीन Universal Championship की रहीं रहे चुक उपर नीचे उपर नीचे ग्राफ रहा Lesnar का अच्छा भी बहुत था कुछ low points भी आए तो over the three rings अगर मैं सबसे एक main reason पूछूं कि अगर एक सिर्फ एक चीज़ उठाने हो कि Brock Lesnar ने Universal Championship को क्या दिया है तो वो क्या होगा I think कि हम बात कर रहें Universal Championship के curse होने की तो वो curse कहीं ना क तक पहली बात तो कोई Universal Champion रहा नहीं Brock Lesnar की obviously 500 से जादा दिन की I think rain थी तो वो एक point था लेकिन उसके अंदर जो matches उनके कम हुए वो भी थोड़े मतलब उतना interest नहीं बना था क्योंकि बहुत inconsistently Lesnar आ रहे थे लेकिन तब भी इससे पहले के सारे जो Champions थे उन्होंने consistently I don't think कि उ था पाए वो Champion में जितना Lesnar के टाइम पर था यह सबसे जादा जो एक मज़े की बात थी Brock Lesnar के साथ कि जब वो Universal Championship के साथ लिंक हुए तो एक तो Universal Championship की value बढ़ गई क्या पता अगर Brock Lesnar ने इतने टाम तक Universal Championship को अपने कंदों पर रखा ही ना होता तो वो इतनी जादा prestigious होती ही क्योंकि Brock Lesnar जैसे बंदे ने शायद हो सकता है उस Championship को World Heavyweight World Title का दर्जा दिया हो सकता है WWE सिर्फ इसको World Title बुलाती लेकिन वो World Title जैसा दिखता ही नी तो मेरे ख्याल से यह एक ऐसी चीज है जो कि Brock Lesnar ने टाटल को होल्ड किया उस वज़े से हुई लेकिन उनका part-timer वाला जो जैसे मैं तो एक एस करूंगा बाई अब नंबर टू तो हमारा सेम है और अबविसली नंबर वन भी हमारा सेम है और इस ट्राइबल चीफ युनिवर्सल चैंपयं करन्ट उनिवर्सल चैंपयं रोमन रेंज और नंबर वन पर होना मुझे लगता है कि लिस्ट में इतना गए है जिसकी कोई लिमिट नहीं है इतना आगए है इतना आगए है इतना ब्रॉक लेस्नर ने जो है वो कर्स हटाया युनिवर्सल चैंपयंशिप से लेकिन रोमन रेंज ने बोला कि भाई कर्स तो वापिस नहीं आएगा अब and I don't think कि हम इसके लिए सिरफ रोमन रेंज क किस टाइब के कॉमेंट्स हमें सुनने को मिलते हैं लेकिन कोई डिनाय नहीं कर सकता है इसको कि रोमन रेंज इस दी बेस्ट युनिवर्सल चैंपियन हो सकता है फ्यूचर में आके कोई रोमन से भी बेटर परफॉर्म करें लेकिन टाइटल को इतना प्रिस्थीजियस तो बाइ वो तो इतना बौना लगता है ये हील वाले रोमन रेंज के सामने कि मतलब बात ही क्या है तो काई इस तरीके से हमने ये रैंक Edit एिक बीश्य कि अपिसेड बड़ने के अब प्लाटफॉर्म के ऊपर पो फॉलो करके आप लोग नोटिफिकेशन ज़रूर अन करें ताकि जब नेक्स एपिसोड आए तो आपको ज़रूर पता चल जाए बाकि हम लोग आपसे मिलते हैं असली अखाड़ा के नेक्स एपिसोड के अंदर तब तक के लिए गुड़ बाई एंड टेक केर